नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं। जैक बोर्ड मैट्रिक इंटर की मुख्य परीक्षा से पहले हो सकता है प्रैक्टिकल। जैक के दसवीं और बारहवीं बोर्ड का प्रैक्टिकल एग्जाम मुख्य परीक्षा से पहले लिया जा सकता है। थ्योरी परीक्षा मार्च के आखिरी सप्ताह में शुरू हो सकती है। यह चर्चा शनिवार को जिला स्कूल में आयोजित बैठक में हुई। हाई और प्लस टू स्कूलों के प्राचार्यों के साथ जैक सचिव महीप कुमार सिंह ने समीक्षा बैठक की, जिसमें उन्होंने प्राचार्यों को परीक्षा के आयोजन को फॉर्मेट के संबंध में जानकारी दी। बैठक में जिला शिक्षा पदाधिकारी अरविंद विजय बिलुंग भी मौजूद थे। बैठक में बताया गया कि मुख्य परीक्षा मार्च के आखिरी सप्ताह में शुरू होने की संभावना है। ऐसे में प्रैक्टिकल परीक्षा होली से पहले शुरू हो सकती है, क्योंकि पूर्व में प्रैक्टिकल परीक्षाएं पंद्रह से बीस दिनों में ली गई है और होली अठारह और उन्नीस मार्च को है। समय कम होने के कारण होली से पहले प्रैक्टिकल एग्जाम शुरू हो सकते हैं। Jharkhand जगुआर का स्थापना दिवस पर सीएम बोले, नक्सलियों का सामना करने में सक्षम है जगुआर के जवान। Jharkhand के मुख्यमंत्री hemant सोरेन ने कहा है कि नक्सली गतिविधियों में कमी आई है। जगुआर की टीम पहले जिला पुलिस व सीआरपीएफ के साथ मिलकर ऑपरेशन को अंजाम देती थी, किंतु अब खुद ही नक्सली साजिशों का सामना करने में सक्षम है। जगुआर के जवान नक्सलियों के लिए काल साबित हुए हैं। सीएम ने Jharkhand जगुआर के चौदहवें स्थापना दिवस पर Ranchi के रातू में आयोजित कार्यक्रम में ये बातें कही। उन्होंने नक्सली हमले में शहीद जवानों के परिजनों को सम्मानित भी किया। Jharkhand के Ranchi जिले के रातू प्रखंड के टेंडर स्थित एसटीएफ हेडक्वार्टर में Jharkhand जगुआर का चौदहवां स्थापना दिवस मनाया गया। Jharkhand के 300 थानों में हेल्थ डेस्क किए जाएंगे सुदृढ़। राज्य के 300 थानों में महिला हेल्प डेस्क को सुदृढ़ बनाया जाएगा। सीआईडी मुख्यालय ने इसके लिए 300 स्कूटी और 300 टैब की खरीदारी की प्रक्रिया शुरू कर दी है। स्कूटी की खरीदारी के लिए टेक्निकल बिड खुल गया है। फाइनेंशियल बिड खुलने के बाद खरीदारी की प्रक्रिया होगी। मुख्यालय की योजना प्रत्येक महिला हेल्प डेस्क को एक एक स्कूटी और टैब उपलब्ध कराने की है। यह खरीदारी निर्भया फंड की राशि से होगी। पुलिस अधिकारियों के अनुसार हेल्प डेस्क में एक महिला पुलिस पदाधिकारी होंगी। सहयोग के लिए कुछ अन्य पुलिसकर्मी भी होंगे। Jharkhand के 24 जिलों में जुलाई से बनेगा मॉडल स्कूल। Jharkhand के 24 जिलों में बन रहा जिला स्तरीय मॉडल स्कूल का निर्माण दिसंबर 2022 तक पूर्ण कर लिया जाएगा। हर जिले में तीन स्कूल शुरू करने की दिशा में सरकार तेजी से कार्य कर रही है। ऐसे स्कूलों में जिला स्कूल, कन्या उच्च विद्यालय और कस्तूरबा स्कूल शामिल हैं। स्कूल भवन तैयार होने के बाद बच्चों के लिए निजी स्कूल की तर्ज पर पठन पाठन के संसाधनों से आच्छादित करने की प्रक्रिया शुरू होगी। इसके बाद राज्य सरकार प्रखंड स्तर पर बनने वाले 325 मॉडल स्कूल का निर्माण कार्य शुरू करेगी।
ताकि शिक्षा के विभिन्न मानकों तथा उत्कृष्ट आधारभूत संरचना के साथ आने वाले वर्षों में इन स्कूलों को विकसित किया जा सके। इससे गरीब परिवार से आने वाले बच्चों को समेकित शिक्षा का अवसर मिल सकेगा। पंचायत चुनाव पर ग्रामीण विकास मंत्री ने दी जानकारी। ग्रामीण विकास व पंचायती राज मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि राज्य में जल्द ही पंचायत चुनाव कराए जाएंगे। राज्य को पहले ही बहुत घाटा हुआ है, राज्य को नुकसान हो रहा है। ऐसी स्थिति में चुनाव कराना जरूरी है। गांव का विकास बाधित हो रहा है। मंत्री ने कहा है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले का सरकार अध्ययन कर रही है। सुप्रीम कोर्ट ने अपने फैसले में दो विकल्प दिए हैं, चुनाव कैसे हो इसे लेकर सरकार मंथन कर रही है। सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद पश्चिम बंगाल सहित दूसरे राज्य से चुनाव कराए हैं। हम देख रहे हैं कि रास्ता क्या है। यह पूछे जाने पर कि अगर जल्द चुनाव कराएंगे तो बिना ओबीसी आरक्षण का ही चुनाव कराना होगा, मंत्री श्री आलम ने कहा है कि सभी पहलुओं पर विचार कर रहे हैं। Jharkhand में 12 से 14 वर्ष के किशोरों को टीका देने की तैयारी। कोरोना महामारी से लोगों को बचाने के लिए राज्य सरकार हर आयु वर्ग के लोगों को टीका लगाने में जुटी है। अब 12 से 14 साल तक के करीब तेईस लाख नब्बे हजार किशोरों को टीका लगेगा। स्वास्थ्य विभाग ने ऐसे करीब तेईस लाख नब्बे हजार किशोरों को चिन्हित किया है। हालांकि अभी केंद्र सरकार ने टीकाकरण का समय निर्धारित नहीं किया है, लेकिन मार्च के प्रथम माह से इसके शुरुआत होने की संभावना है। स्वास्थ्य विभाग ने इसकी जिलावार सूची तैयार कर ली है। आंकड़ों के अनुसार Ranchi जिले में 12 से 14 साल की उम्र के दो लाख ग्यारह हजार एक सौ अड़तीस हैं। Jharkhand में महंगा होगा बालू और स्टोन चिप्स। Jharkhand में फरवरी माह से बालू, स्टोन चिप्स समेत तमाम खनिजों पर यूजर चार्ज लगना शुरू हो गया है। इसका सीधा प्रभाव बालू और गिट्टी की कीमतों पर पड़ने लगा है। एक ट्रक गिट्टी लेने पर अब चौबीस सौ रुपये अतिरिक्त भुगतान करना पड़ेगा। वहीं एक ट्रक बालू लेने पर छः सौ रुपये से लेकर बारह सौ रुपये तक का अतिरिक्त भुगतान करना होगा। कुछ इलाकों में अब यूजर चार्ज लगना शुरू भी हो गया है। पथ निर्माण विभाग ने जारी किया था आदेश। बता दें, गजट नोटिफिकेशन जारी कर द इंडिया टोल्स एक्ट 2022 में Jharkhand सरकार ने एनएच को छोड़कर राज्य से गुजरने वाली सड़कों, पुलों, फ्लाईओवर, आरओबी, बाईपास, टनल आदि पर मिनरल कैरिंग व्हीकल पर यूजर चार्ज लगाने का प्रावधान किया है। Jharkhand, केरल समेत छह राज्यों में 100 प्रतिशत बच्चों का टीकाकरण। शिशु मृत्यु दर को कम करने और उन्हें बीमारियों से बचाने के लिए दुनिया भर में बड़े पैमाने पर बच्चों का टीकाकरण अभियान चलाया जाता है। भारत सरकार इंद्रधनुष कार्यक्रम चलाती है। कई राज्यों ने टीकाकरण अभियान को प्रभावशाली तरीके से लागू किया है, जबकि कई राज्य अब तक इसके महत्व को शायद समझ नहीं पाए हैं। यही वजह है कि देश के मात्र चार राज्यों में सौ फीसदी टीकाकरण संभव हो पाया है। अंडमान एवं निकोबार द्वीप समूह एवं लक्षद्वीप दो ऐसे केंद्र शासित प्रदेश हैं जिन्होंने इस लक्ष्य को हासिल किया है। राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली सौ फीसदी टीकाकरण का लक्ष्य हासिल नहीं कर पाई है।
श्रावणी मेले को लेकर जिला प्रशासन की तैयारी। राजकीय श्रावणी मेला 2022 की तैयारी को लेकर Jharkhand का देवघर जिला प्रशासन अभी से जुट गया है। उपायुक्त मंजूनाथ भयंत्री ने श्रावणी मेले की तैयारी को लेकर पिछले दिनों विभिन्न विभागों के अधिकारियों के साथ बैठक कर निर्देश दिया था। डीसी ने कहा था कि श्रावणी मेले में श्रद्धालुओं की भारी भीड़ उमड़ने की संभावना है। ऐसे में सभी विभागों को सख्त निर्देश दिया कि सभी संबंधित विभाग एक सप्ताह के अंदर श्रावणी मेला और भादो मेला के लिए एक्शन प्लान तैयार कर भेजे। देवघर के उपायुक्त मंजूनाथ भयंत्री ने अधिकारियों से कहा था कि श्रावणी मेला के दौरान श्रद्धालुओं को हर संभव सुविधा उपलब्ध कराने के उद्देश्य से कोऑर्डिनेशन टीम का गठन करे। Jharkhand में कोरोना के एक सौ छियासठ नए केस मिले हैं, जबकि तीन सौ पंचानवे मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। Jharkhand में कुल एक्टिव केस की संख्या 840 है। भारत में अट्ठारह हज़ार छः सौ अंठावन नए केस मिले हैं, जबकि सैंतालीस हज़ार सात सौ बयासी मरीज स्वस्थ भी हुए हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या दो लाख इक्कीस हज़ार चौरानवे है।